नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका आपके अपने चैनल अपने प्लेटफॉर्म पे। PSPCL की न्यू वैकेंसी आई है, यानी वैकेंसी जो थी उसकी पहले क्या हुआ था, उसको पोस्टपोन कर दिया था कुछ समय के लिए, जो आपका इलेक्शन की वजह से। लेकिन इसके दोबारा फॉर्म निकाल कर आपको बताया गया अभी इतने तारीख तक आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। इलेक्ट्रीशियन की है, ITI और DIPLOMA दोनों वैलिड है, ठीक है। और बहुत ही सुनहरा मौका है तैयारी करने का। सिलेबस का डिस्कस करेंगे, क्या क्या है, क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए, सब बातें आप सुन लेना, धीरे धीरे आपको सब कुछ समझ में आ जाएगी। यानी जो है PSPCL, यानी आपका तीन सौ छः स्लैश चौबीस एडवर्टाइजमेंट नंबर है, CRA जिसको बोलते हैं, वहाँ पे ग्यारह छः से स्टार्ट होंगे, एक सात दो हज़ार चौबीस तक ये फॉर्म अप्लाई होंगे। यानी पहले पोस्टपोन कर दिया था, लेकिन अब दोबारा वो रीओपन किया गया है ताकि वो बच्चे भर पाएँ। इलेक्शन की वजह से कुछ दिक्कतें आ रही थी, तो ये है बढ़िया तरीके से। अगर आप पंजाब की कोई भी है वैकेंसी की तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। आपकी अपनी ऐप है Tech capsule ऐप, ठीक है, लैपटॉप में भी चल जाएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इलेक्ट्रीशियन, अगर आप कई बच्चे पहले बहुत ज़्यादा बच्चे जुड़ चुके हैं अभी HSSC ALM वाले से शक्ति बैच से, तो उससे जुड़े हैं तो आपकी पंजाब की तैयारी साथ साथ हो जाएगी। आपको दूसरे कोर्स या कहीं पे जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सिलेबस जो बताऊंगा वो सेम का सेम सिलेबस आपको करवा देंगे इसके अंदर, ठीक है। फिर आप previous year question की प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो रिकॉर्डेड बैच है, जिसके अंदर वही क्वेश्चन है जो बार बार रिपीट होते हैं, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन करवाए गए हैं। आप फाउंडेशन बैच या NVS कोई भी आपका जी चाहे उस बैच से आप जुड़ सकते हैं, आपका दिल चाहे तो, कोई धक्का मुक्की नहीं है भाई। आपको लगता है अभी हमें पढ़ना चाहिए और सिलेक्शन लेना चाहिए तो आप हमारे साथ तैयारी कर सकते हैं जुड़ के, जिसके अंदर बहुत ही बढ़िया तरीके से सारी चीज़ें करवाई जाती है। फिर भी कोई आपको डाउट हो बैच के बारे में पूछना हो तो अट्ठानवे एक सौ छब्बीस पचपन जीरो चालीस पे व्हाट्सअप मैसेज करके आप पूछ सकते हैं। ये था इतना। अब देखिए किसकी वैकेंसी है। देखो पहले इसकी क्या डेट थी मैं आपको बताता हूँ। Punjab state power corporation limited के अंदर है तीन सौ छः स्लैश दो हज़ार, यानी नौ चार दो हज़ार चौबीस इसकी लास्ट डेट थी, लेकिन इलेक्शन के कारण क्या हो गया था, इसको पोस्टपोन कर दिया था, अभी दोबारा एप्लीकेशन लिए जाएंगे, तो आप एप्लीकेशन दोबारा भर डाल सकते हैं। थोड़ा सा ध्यान से देखिए, इसके अंदर पोस्ट आपकी इलेक्ट्रीशियन ग्रेड टू की, जूनियर प्लांट अटेंडेंट की और जूनियर प्लांट केमिकल और लो ऑफिसर ग्रेड टू की पोस्ट है। यानी इलेक्ट्रीशियन की इसके अंदर अट्ठासी पोस्ट है, जिसके अंदर आपको चाहिए क्या जी, तो इसके अंदर आपको ITI होनी चाहिए इलेक्ट्रीशियन से, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रीशियन लिखा है, देख लो।
और मेरे हिसाब से वायरमैन वाले भी अलाउड होते हैं। देखो इलेक्ट्रीशियन के अंदर ITI हो आपकी साठ परसेंट अंक होने चाहिए आपके कम से कम, और DIPLOMA है तो आप पचास परसेंट से ही काम चला सकते हो, यानी DIPLOMA वाले भी वैलिड है और ITI वाले भी वैलिड है। जूनियर प्लांट अटेंडेंट के अंदर IT any discipline with the minimum, यानी कहीं से भी रेगुलर ITI आपकी की है, कोई इसी ट्रेड से है तो आप अप्लाई कर सकते हैं इसको, और अगर आपका DIPLOMA किसी भी ट्रेड से है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। जूनियर प्लांट अटेंडेंट बीएससी होनी चाहिए केमिस्ट्री से, या एमएससी केमिस्ट्री पचास परसेंट मिनिमम। अगर आपके पास एमएससी है तो उसमें पचास परसेंट होने चाहिए, और अगर आपके पास केवल बीएससी है तो साठ परसेंट नंबर कम से कम होने चाहिए। तो ये आपकी है, लो वाला आप पढ़ ही लोगे, अपने पास बच्चे भी नहीं होंगे लो के। तो एज लिमिट आपकी है तो इसके अंदर आप देख सकते हो सारा कुछ सैंतीस साल तक फॉर्म भर सकता है, अठारह से कम नहीं होना चाहिए, सैंतीस से ऊपर नहीं होना चाहिए। बात करते हैं सीधा और क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, बट टेंथ के अंदर आपके पास क्या होनी चाहिए, पंजाबी होनी ज़रूरी है। और पंजाबी अगर आपके पास टेन में नहीं है तो एडिशनल पंजाबी, एडिशनल से पंजाबी का आपने पेपर दिया है तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। दूसरी बात इसके अंदर एक बहुत ही बड़ी बात है भी अप्रेंटिसशिप वगैरह नहीं मांग रखी है, यानी कोई भी ITI जिसके पास है और प्लस में उसके पास या उसके पास DIPLOMA है तो वो अप्लाई कर सकता है, यानी पंजाबी है तो ठीक है, नहीं है तो फिर कुछ भी नहीं है। दूसरी बात अगर जाके देखें, ये फ़ीस इसकी थोड़ी ज़्यादा ही होती है। हरियाणा एकमात्र ऐसा स्टेट है जहाँ भर्तियों का भी कोई अता पता नहीं रहता, लेकिन फ़ीस बहुत कम होती है और बाहर वाले दो हज़ार, बारह सौ, पंद्रह सौ फीस लेते हैं। यानी आप अदर स्टेट से हो तो जनरल में काउंट होंगे, इसमें तो कोई दो राय नहीं है, पूछने की बात भी नहीं है। फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट में लिख देना, मैं जवाब ज़रूर दूंगा। ये सारे के सारे बाकी चीज़ें दी गई है। एग्ज़ाम की बात करें तो एग्ज़ाम में सत्तर पचास नंबर का एक पेपर होगा पंजाबी का, जो क्वालिफाई होना ज़रूरी है, यानी पच्चीस नंबर लेने ज़रूरी है। दूसरा पार्ट जो है वो पार्ट बी पार्ट कहलाएगा, जिसके अंदर आपको क्या लेना होगा, बी पार्ट के अंदर आपकी सत्तर नंबर की इलेक्ट्रीशियन की थ्योरी आएगी, थ्योरी के क्वेश्चन आएंगे, और दस की जनरल नॉलेज आएगी, और दस की रीजनिंग, दस की इंग्लिश आएगी। अगर आपकी जनरल नॉलेज रीजनिंग तो नॉर्मल होती है, अगर आपकी इलेक्ट्रीशियन भी बढ़िया है और सत्तर में से आप मैक्सिमम स्कोर कर सकते हैं, यानी मैक्सिमम आप स्कोर करना चाहते हैं तो जितने क्वेश्चन आपको करवाए जाएंगे, जितना आपको प्रैक्टिस करवाई जाएगी, वो सारे के सारे क्वेश्चन आपको रिपीट देखने को मिलेंगे, वहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है आपको, ठीक है ना। क्योंकि जो सिलेबस करवाया जाएगा, चाहे आप किसी बेस से जुड़े हो तो मैसेज करके पूछ सकते हो, नया जुड़ना चाहते हो तो भी पूछ सकते हो, दोनों चीज़ें हो जाएगी। यानी सत्तर नंबर मेन मुद्दा क्या हो गया भी, जो जड़ है वो है इलेक्ट्रीशियन थ्योरी और उसकी प्रैक्टिस करना, क्वेश्चन करना। रीजनिंग आप आराम से कर पाते हो, जनरल नॉलेज जो है आपको नॉर्मल नॉर्मल पढ़ना ही है, ठीक है।
और इंग्लिश के अंदर तो आप जैसे भी हो, आतंक है या कब पढ़नी है, वो चीज़ें बता देंगे हम, ठीक है। ये क्वेश्चन आएंगे आपके। और आप अगर जनरल कैटेगरी से हो तो 45% आपको नंबर लेने ही पड़ेंगे। अगर आप किसी रिजर्व कैटेगरी से हो तो 35% नंबर लेने ही पड़ेंगे। क्वालिफाई नहीं होते हो तो आपको मौका नहीं दिया जाएगा, चाहे पोस्ट वैकेंट रह जाए। बाकी ये सारी चीज़ें वही है, मोटा मोटा यही है भी आपके पास इलेक्ट्रीशियन से ITI है, सैंतीस साल से कम उम्र है, दसवीं में आपके पास पंजाबी है, ठीक है, तो आप ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हो आराम से। अदर स्टेट से हो तो भी, पंजाब से हो तो भी, कहीं से भी हो आप, ठीक है। तो ये मोटी मोटी बातें थी जो आपको बता दी गई है। फिर भी आप अगर जुड़ना चाहते हैं तो Tech capsule app download कर लीजिए, और अगर ये नोटिफिकेशन आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा आपको, व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर जाके ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पर मैं ये सेंड कर दूँगा नोटिफिकेशन, तो आप सारी चीज़ें ध्यान से पढ़ सकते हो। तो आज के लिए इतना ही था। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। भगवान आपका भला करे, जल्द से जल्द आपको एक प्यारी सी नौकरी दे। धन्यवाद, जय हिंद।